हर पल मुस्कुराहट ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। हर पल मुस्कुराहट ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। मंजिल तक पहुंचने के लिए शिक्षा की मेहरबानी चाहिए। जुड़े रहिए हमारे gyapan academy के इस प्लेटफॉर्म के साथ, क्योंकि टॉप ऑफ द बेस्ट होने के लिए तजुर्बा पुरानी चाहिए। तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आप लोगों का ख़त्म हुआ इंतज़ार, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं लेकर आ गई हूँ ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective Question का भंडार, जिसका था आप लोगों को बेसब्री से इंतज़ार। आप लोगों का इंतज़ार हुआ ख़त्म और आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव नहीं बल्कि Subjective Question करने वाले हैं, ठीक है, जो कि दो और तीन अंक वाला है। दो तीन नंबर वाला ये Subjective Question आज के इस वीडियो में मैं कराऊंगी और फिर इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच नंबर वाला Subjective Question कराऊंगी। पाँच नंबर वाला थोड़ा उसका मान बढ़ जाता है ना, तो उसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनेगा। इसका नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट करा दूंगी। आज के इस वीडियो में हम लोग दो और तीन नंबर वाला कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आप लोग को पता होना चाहिए कि जितना भी मैं क्वेश्चन कराती हूँ, चाहे ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है और उसी क्वेश्चन में से आप लोग को एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। अगर आप लोग को यकीन नहीं हो रहा है ना, तो you can watch my previous session. पिछले साल पिछले सेशन में मैं जितने भी स्टूडेंट को ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव जितना भी क्वेश्चन कराई थी ना, मैं बोली थी कि देखना इसी क्वेश्चन में से आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, और माशाअल्लाह जितना भी क्वेश्चन मैं कराई थी ना, सारा क्वेश्चन पूछा था। और सभी स्टूडेंट ने इस चैनल पर दोबारा आकर हमें कमेंट करके बताया था, यहाँ तक कि अपना रोल को रोल नंबर भी दिया था, और सभी स्टूडेंट 90 प्लस लेकर आए थे, 90 पार। और उन स्टूडेंट का नाम मैं इस चैनल के कम्युनिटी में पोस्ट भी की थी, आप लोग देख भी सकते हैं। तो सोचिए मैं कितना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराती हूँ। तो अब बारी आप सभी लोगों की है। हो सकता है कि इस साल इस सेशन में आपका नाम हमारे चैनल के कम्युनिटी में पोस्ट हो जाए, तो इसीलिए दबा कर मेहनत कीजिए, जी जान लगा दीजिए मेहनत करने में, और पिछले साल के स्टूडेंट को एकदम पछाड़ दीजिए। आपको भी 90 प्लस लाना है, 90 पार लाना है। और जितना भी मैं क्वेश्चन करा रही हूँ, चाहे सब्जेक्टिव हो या फिर ऑब्जेक्टिव हो, सारे क्वेश्चन पर कमांड करना है, हर एक क्वेश्चन को समझ कर उसका आंसर याद करना है। अगर आप लोग ध्यान से समझ कर क्वेश्चन का आंसर याद कर रहे हैं ना, तो लंबे समय तक याद रहेगा और बहुत जल्द याद हो जाएगा। तो हर एक क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए, जितना भी क्वेश्चन मैं करा रही हूँ। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। But before begin the video, let me remind you that if you are new here on my channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon. उसके बाद से लाइक भी कर देना है, शेयर भी कर देना है, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। जितना भी क्वेश्चन मैं अभी कराने जा रही हूँ ना, हर एक क्वेश्चन का आंसर तो मैं आप लोगों को बताऊँगी, लेकिन मेरे आंसर बताने से पहले आप लोगों को सबसे पहले अपने हिसाब से आंसर देना है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना है और बिना आंसर देखे आप लोगों को सबसे पहले अपने हिसाब से आंसर देना है। ट्राई कीजिएगा कि आप लोग आंसर कर पा रहे हैं कि नहीं, जवाब दे पा रहे हैं कि नहीं। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को याद है उस क्वेश्चन का आंसर याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो मेरे द्वारा दिया जाएगा आंसर, ठीक है। जिस क्वेश्चन का आंसर याद नहीं है उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझ कर उसका आंसर याद करते चलना है। Without any delay let's go to start.
हाँ, तो यहाँ से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है class twelfth Urdu subjective question. तो देखिए सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सवाल है कि फ़रतुल्लाह बेग और मियादानी शेर ख्वानी के दौरान किस तरह की गलतियाँ किया करते थे। फ़रतुल्लाह बेग, ये फर्स्ट चैप्टर से ही क्वेश्चन उठाया गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि फ़रतुल्लाह बेग और उनके जो दोस्त रहते हैं मियादानी, वो शेर ख्वानी के दौरान यानी कि शेर पढ़ने के दौरान किस तरह की गलतियाँ किया करते थे, किस तरह के मिस्टेक किया करते थे। तो जवाब में देखिए लिखा हुआ है, फ़रतुल्लाह बेग शेर ख्वानी के दौरान एराब की गलतियाँ किया करते थे और मियादानी शेर को नस्र की तरह पढ़ते थे। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आई थिंक आप लोगों को इसका आंसर पता भी होगा, सिंपल सा सवाल पूछा है, बहुत एकदम आसान सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है कि रॉकफेलर कौन था और वह दौलतमंद कैसे बना। तो रॉकफेलर अमेरिका का ताजिर था जो मिट्टी की तेल की तजारत करके दौलतमंद बना। ये भी मैं आप लोगों को ये चैप्टर नंबर टू से उठाया गया है, मिट्टी का तेल नाम का जो चैप्टर है उससे, और ये आप लोगों को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। रॉकफेलर जो है ना अमेरिका का एक ताजिर यानी कि बिजनेसमैन था जो कि मिट्टी के तेल का बिजनेस करके दौलतमंद बना था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, जिलानी बानो के किसी दो नावल का नाम बताइए। दो नॉवेल का नाम बता देना है जिलानी बानो का। और देखिए आंसर में लिखा हुआ है, पहला का नाम ईवान गज़ल और दूसरा का नाम है बारिश संग। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश बिहार के किस ज़िले में हुई? तो जवाब में है सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश बिहार के ज़िला नालंदा में हुई। क्वेश्चन नंबरिंग मतलब नंबरिंग में नहीं दी हूँ, वन टू थ्री सिर्फ सवाल है और जवाब है, नंबर पर आप लोग नहीं जाइएगा क्योंकि अभी ढेर सारा सवाल करना है ना हम लोग को। ये सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective Question है, दो और तीन नंबर वाला। तो हर एक क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से पढ़ना है, समझकर आंसर याद करना है, ठीक है। इब्राहिम सक्का की तालीम कहाँ तक हुई थी आप लोग को पता होगा। इब्राहिम सक्का की तालीम जो है ना चौथे दर्जे तक हुई थी, यानी कि फोर्थ क्लास तक। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी। तो बहुत ही सिंपल से सवाल है, ज़्यादा टफ सवाल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोबा टेक सिंह की मौत किस जगह हुई? टोबा टेक सिंह की मौत ज़मीन के उस टुकड़े पर हुई जो कि ना तो पाकिस्तान का था और ना ही हिंदुस्तान का। देखिए कितना सिंपल और आसान लफ्ज़ों में आंसर दिया गया है। इसी तरह आप लोगों को भी आंसर लिखना है, ज़्यादा लंबा आंसर नहीं है क्योंकि ये दो और तीन नंबर वाला क्वेश्चन है ना, तो ज़्यादा लंबा आंसर आप लोगों को नहीं लिखना है। इतना ही मैं आप लोगों को आंसर दे देना है, जवाब लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मुतशायर की नज़र में गमख्वार कौन है? तो पैरोडिया देने वाला मुतशायर की नज़र में गमख्वार है। आप इस तरह से भी लिख सकते हैं या फिर नॉर्मली आप सिर्फ लिख सकते हैं पैरोडिया देने वाला। अगर लंबा सेंटेंस करके लिखते हैं ना तो और अच्छा है आप लोगों के लिए। आगे बढ़ते हैं, अकबर किस पर्चे के नवरत्नों में शुमार होते हैं? तो अकबर इलाहाबादी जो है ना अवध पंच के नौ रत्नों में नौ रत्नों में शुमार होते हैं, शामिल होते हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट। याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में क्या निस्बत है? ये क्वेश्चन वीवीआई है। इनफैक्ट सारा तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसमें भी मैं आप लोग को जो वीवीआई बता दे रही हूँ ना, उसको और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझते हुए अभी के अभी याद कर लेना है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में क्या निस्बत है, क्या रिश्ता है। तो याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में बाप और बेटे का निस्बत है, बाप और बेटे का रिश्ता है। याकूब अलैहिस्सलाम जो है ना, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पिताजी रहते हैं और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे रहते हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट। चमन में किसके जाने से दबिस्तान खुल गया? तो चमन में मिर्ज़ा गालिब के जाने से दबिस्तान यानी कि स्कूल खुल गया, मदरसा खुल गया। ये सारा क्वेश्चन देखिए, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो खुद से आप लोग आंसर दे पाएंगे, एकदम हलवा आप लोगों के लिए लगेगा सारा क्वेश्चन, जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। चलिए अगला सवाल है कि पहाड़ काटने वाले की इस्तिलाह किसके लिए इस्तेमाल की जाती है? लीजिए, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, ये भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ। पहाड़ काटने वाले की इस्तिलाह की जाती है फरहाद के लिए, यानी कि इसका जवाब देखिए किस तरह लिखा हुआ है, पहाड़ काटने की इस्तिलाह फरहाद के लिए इस्तेमाल की जाती है। नॉर्मली इसी तरह आप लोग को आंसर लिखना है। आगे बढ़ते हैं, गालिब ने वजीफ़ा ख्वार किसको कहा है? गालिब ने वजीफ़ा ख्वार खुद को कहा है, खुद पेंशन लेते हैं गालिब, इसीलिए खुद को वो वजीफ़ा ख्वार बोले हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अनीस का ताल्लुक किस दबिन किस दबिस्तान से है? तो अनीस का ताल्लुक लखनऊ दबिस्तान से है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है सारा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है, सारे क्वेश्चन पर कमांड हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए कौन सा काम किया करता था? तो डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए राम बालक साबुन से हाथ धोता, जरासीम को मारने वाली गर्म पानी से गरारे किया करता, यानी कि जॉम्स को मारने वाली गर्म पानी से गरारे किया करता था। उसके अलावा पेट जला देने वाली गर्म कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पीता था। इसी तरह आप लोगों को भी आंसर लिखना है अगर क्वेश्चन पूछ दे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वारंटीन किस शय का नाम है? तो क्वारंटीन एक जगह का नाम है जहां प्लेग के मरीजों को रखा जाता था। ये बुक के हिसाब से लिखा गया है आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मीर अनीस के एक हम असर का नाम बताएं। तो वो है मिर्ज़ा सलामत अली तबीर। यहाँ पर तबीर छूट गया है बट कोई दिक्कत है, इस तरह तबीर लिखा जाएगा, तो से रहेगा तबीर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, किस इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बड़ी धीमी रही है? वो है पुरतशद्दुद इनकलाब। आगे बढ़ते हैं, सौ मतलब ज़्यादा लंबा आंसर नहीं है क्योंकि ये दो और तीन नंबर वाला क्वेश्चन है ना, इसीलिए। ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पीने का डॉक्टर पर क्या असर हुआ? तो ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पीने पर डॉक्टर साहब का नब्ज़ घोड़े की तरह दौड़ने लगा, वह पागलों की तरह हरकत करने लगे। एक पल के लिए तो ऐसा लगा कि उन उनको भी प्लेग की बीमारी हो गई है।
और जब ब्रांडी का नशा उतरा तब उनको पता चला कि अच्छा चलो मैं बचा हुआ हूँ, अभी प्लेग की बीमारी मुझे नहीं हुई है, ठीक है। तो ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पी लिए थे तो पागल की तरह ये हरकत करने लगे थे और इनको लगने लगा था कि इनको भी शायद प्लेग की बीमारी हो गई है, जबकि ऐसा नहीं था। आगे बढ़ते हैं, रासिख की मौत कब और कहाँ हुई? रासिख अजीमाबादी की मौत अठारह सौ तेईस ईस्वी पटना में हुई थी। वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को किस तरफ राग़ब किया है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी कितना बार पूछा जा चुका है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को रेख्तागोई की तरफ राग़ब किया है। कसीदा की इब्तिदा किस ज़ुबान में हुई? तो कसीदा की इब्तिदा अरबी ज़ुबान में हुई। अब देखिए यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है कि मिट्टी की बेचारगी पर क्यों तरस आता है। जवाब ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पर कि आग, हवा, पानी और मिट्टी, इन चारों में सबसे ज़्यादा हकीर मिट्टी ही समझी जाती है। यह मिट्टी हवा के दौश पर एक जगह से दूसरी जगह उड़ जाती है, या मिट्टी आग की तमाज़त और गर्मी से जल जाती है, इसे हर कोई अपने पाँव से रौंदता है। फाइनली आप लोगों को समझ में तो आ ही गया होगा कि मिट्टी की बेचारगी पर क्यों तरस आता है, क्योंकि आग, हवा, पानी और मिट्टी, इन चारों अनासुर, इन चारों तत्वों में सबसे ज़्यादा हकीर व जलील किसको समझा जा जाता है? तो मिट्टी को समझा जाता है। मिट्टी बेचारी हवा के झोंके से उड़ जाती है, आग की गर्मी की वजह से जल जाती है, हर इंसान इस मिट्टी को अपने पाँव से रौंदता है। तो सोचिए मिट्टी को कितना तकलीफ़ होता होगा, लेकिन फिर भी मिट्टी उफ तक नहीं करती है और इसीलिए मिट्टी की बेचारगी पर हमें तरस आता है। ये चैप्टर नंबर टू मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर से लिया गया है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए नंबरिंग पर आप लोग नहीं जाइएगा, यहाँ पर भी क्वेश्चन नंबर वन लिखा हुआ था, एक मिनट, हाँ यहाँ पर भी लिखा हुआ था वन और यहाँ पर भी लिखा हुआ है वन, तो नंबर पर आप लोगों को नहीं जाना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं उठाई हूँ ना, देखी हूँ कि कौन कौन सा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के एग्जाम में पूछने की संभावना है, वही क्वेश्चन उठाई हूँ। तो आप लोग क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन देखिए और क्वेश्चन का आंसर देखिए, नंबर मत देखिए, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा नंबरिंग देखिए यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू तो है, कोई दिक्कत नहीं है, थ्री और उसके बाद से फिर नंबर यहाँ पर सिक्स हो गया। तो इस तरह नहीं करना है, आप लोग को क्वेश्चन का आंसर देखना है और क्वेश्चन देखना है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिट्टी का तेल इंसान का शरीक गम कैसे है? मिट्टी का तेल जो है ना इंसान का शरीक गम कैसे है, यानी कि मिट्टी का तेल जो है ना इंसान के गम में शरीक कैसे होता है, शामिल कैसे होता है, यही आप लोगों को बताना है। जवाब में लिखा हुआ है कि मिट्टी का तेल इंसान का शरीक गम ऐसे है कि हर तबके की, की मदद करता है, तुलबा की रोशनी फराहम करता है, ज़ईफ़, लाचार, मजबूर, बेकस और बेबस को ठोकरों से बचाता है। इसी तेल की रोशनी में चोर चोरी करता है और इसी रोशनी में पुलिस जो है चोर को पकड़ती है। गोया रात के रात के अंधेरे में मिट्टी का तेल इंसान का शरीक गम बन जाती है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि मिट्टी का तेल जो है ना इंसान का शरीक गम ऐसे है कि ये हर सभी लोगों की मदद करता है। मिट्टी का तेल तलबा यानी कि छात्रों को रोशनी देता है, रोशनी फराहम करता है पढ़ाई करने के लिए। ज़ईफ़, लाचार, मजबूर, बेबस और बेकस जितने भी लोग हैं उनको ठोकरों से बचाता है। इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में चोर चोरी करता है और इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में पुलिस जो है ना चोर को पकड़ती है। गोया रात में जब इंसान का दिल टूट जाता है, ठीक है, जब ब्रेकअप हो जाता है, तो इंसान रात भर क्या करता है, अपने कमरे में बैठकर अकेले गम में डूबा रहता है और उसी गम में बेचारा मिट्टी का तेल यही जल जल कर खुद का वजूद ख़त्म करता है और उस इंसान के गम में शरीक होता है। कोई नहीं रहता, वो इंसान अकेले गम में डूबा रहता है कमरे में और कोई नहीं, बस मिट्टी का तेल का चिराग जलाए रहता है। तो वो अकेले रहता है, अपने गम में डूबा रहता है और उसके गम में शामिल रहता है ये मिट्टी का तेल जो अपना वजूद ख़त्म करके उसके गम में शरीक होता है। इसीलिए मिट्टी के तेल को इंसान का शरीक गम भी कहा गया है। तो यहाँ पर देखिए हो गया आंसर। इसी तरह आप लोगों को भी आंसर लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। मिट्टी का तेल देखकर लोग क्यों नाक भौं चढ़ा लेते हैं, बताना है आप लोगों को। बहुत ही सिंपल से सवाल है, एकदम हलवा क्वेश्चन, ये तो आप लोगों के लिए एकदम बाएं हाथ का खेल है, इसका आंसर लिखना। मिट्टी का तेल देखकर लोग नाक भौं इसलिए चढ़ाते हैं कि मिट्टी का तेल की और तेल की निस्बत यह तेल ज़्यादा बदबूदार होता है। देखिए मिट्टी का तेल देखकर लोग नाक भौं इसलिए चढ़ा लेते हैं ना क्योंकि ये और तेल के बनिस्बत यानी कि और तेल के मुकाबले जितने भी मिट्टी के तेल को छोड़ करके बाकी जितने भी तेल होते हैं सभी तेल के मुकाबले ये जो मिट्टी का तेल होता है ये ज़्यादा बदबूदार होता है। इसीलिए मिट्टी के तेल को देखकर लोग नाक भौं चढ़ा लेते हैं, बहुत ज़्यादा बदबूदार। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह अगर क्वेश्चन पूछता है तो आंसर आप लोग बस इतना ही लिख दीजिएगा, क्योंकि ये दो तीन नंबर वाला है ना, ज़्यादा लंबा लिखने की ज़रूरत नहीं है। दो तीन अंक वाला है ये क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट करा रही हूँ। उसके बाद से इसका नेक्स्ट वीडियो में पाँच नंबर वाला कराऊंगी, तो उसको भी आप लोगों को देखना नहीं भूलना है। और हर एक क्वेश्चन को आप लोगों को ध्यान से देख कर याद करते चलना है उसका आंसर। एक भी क्वेश्चन आप लोगों को छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, सारा क्वेश्चन आप लोगों को देख लेना है, उसका आंसर याद कर लेना है, जो कि मैं अभी करा रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिट्टी का तेल बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है कैसे? जवाब में लिखा है मिट्टी का तेल बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक ऐसे है कि इसकी रोशनी में शराब ख्वारी हो या इबादत इलाही, सिर्फ इसे रोशनी देने से मतलब है। मिट्टी का तेल बेगर्ज और बेताल्लुक इसलिए है ना क्योंकि इसकी रोशनी में कोई शराब शराबख्वारी करे, कोई शराबी जो है ना शराबख्वारी करे यानी कि शराब पिए या फिर इबादत इलाही इबादत करने वाला इबादत करे, बस इसे रोशनी देने से मतलब होता है। इसीलिए मिट्टी का तेल जो है ना बेगर्ज और बेताल्लुक है। ऐसा नहीं है कि मिट्टी के तेल के पास ताकत नहीं है, बिल्कुल इसके पास ताकत है कि जो इसकी रोशनी में गलत काम कर रहा है उसको ये सबक सिखा सके, लेकिन फिर भी मिट्टी का तेल जो है ना अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करता है ताकि किसी को कोई तकलीफ़ ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लफ्ज़ निहार मुँह फ़ारसी ज़ुबान में और हिंदुस्तानी ज़ुबान में कैसे एक दूसरे से मुताल्लिक़ है, वजाहत कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि ये जो शब्द है लफ्ज़ निहार मुँह, ये फ़ारसी ज़ुबान यानी कि फ़ारसी भाषा और हिंदुस्तानी भाषा, इन दोनों भाषा में किस तरह संबंधित रखता है ये आप लोगों को बताना है। मतलब फ़ारसी ज़ुबान और हिंदुस्तानी ज़ुबान में कैसे ये एक दूसरे से संबंधित है बताना है आप लोगों को, वजाहत करना है। तो देखिए आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है कि लफ्ज़ निहार मुँह फ़ारसी ज़ुबान में इसकी असलियत नहार है, यानी कि फ़ारसी भाषा में ये जो लफ्ज़ है निहार मुँह, इसको निहार मुँह ना बोलकर नहार कहा जाता है। इसकी असलियत क्या है? नहार। ना नफ़ी के लिए और हार के मानी गज़ा के आते हैं, यानी नहीं खाया हुआ। इससे निहारी तैयार हुई जो सुबह सवेरे नहार मुँह खाई जाती है। हमारी ज़ुबान में नहार आटे की उस लोई को कहते हैं जो जो कागज़ और कपड़े पर इसलिए चढ़ाई जाती है कि वह मजबूत हो जाए। देखिए नहार मुँह, कलई करना वगैरह वगैरह, ये हर एक चीज़ जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी ना वहीं पर बता चुकी हूँ। तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो ये सारा क्वेश्चन आप लोग को समझ में भी आएगा, इसका आंसर भी समझ में आएगा और इनफैक्ट आप लोग खुद से आंसर दे भी सकते हैं अगर चैप्टर पढ़े हैं तो। बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आप लोग को पढ़ाई और बताई भी हूँ। तो देखिए यहाँ पर अपनी ज़ुबान से मैं आप लोग को समझा दे रही हूँ। फ़ारसी भाषा में ये जो है ना निहार मुँह, इसकी असलियत क्या है? नहार। ना का मतलब होता है, ना का मतलब होता है क्या? ना, ना नफ़ी के लिए है और हार का मानी गज़ा। ना मतलब नहीं और हार का मतलब गज़ा। इसमें ना हार है ना, तो ना का मतलब होता है नहीं और हार का मतलब गज़ा यानी कि भोजन, यानी कि नहार का मतलब क्या होता है? नहीं खाया हुआ। और नहार से ही निहारी तैयार हुआ है जो कि सुबह सवेरे नहार मुँह खाई जाती है, यानी कि खाली पेट खाया जाता है, बिना कुछ खाए पिए जो दवा खाई जाती है या फिर जो भी चीज़ें खाई जाती है उसको कहा जाता है निहारी, ठीक है। और हमारी ज़ुबान में यानी कि हिंदुस्तानी ज़ुबान में, हिंदुस्तानी भाषा में नहार उस आटे की लोई को कहते हैं जो कागज़ या फिर कपड़ों पर इसलिए चढ़ाई जाती है ताकि उसे मजबूत किया जा सके। हाँ, हमारे हिंदुस्तानी भाषा में नहार उस आटे की लोई को कहते हैं जो कि कागज़ को आप बोल सकते हैं चिपकाने के लिए या फिर कपड़े को चिपकाने के लिए, मजबूत करने के लिए लगाई जाती है। तो ये हो गया फ़ारसी ज़ुबान और हिंदुस्तानी ज़ुबान का इस्तेमाल।
फ़ारसी ज़ुबान और हिंदुस्तानी ज़ुबान में निहार मुँह का इस्तेमाल कैसे होता है और इन दोनों में क्या संबंध है यहाँ पर बता दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वज़ीर आगा ने इंशाइया के लिए किन बातों को ज़रूरी करार दिया है? तो आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, वज़ीर आगा ने इंशाइया के लिए इनफरादी बातों की तरफ तवज्जो दी है। इंशाइया की तारीफ़ में वज़ीर आगा ने फ़राख दिली से काम लिया है। चुनांचा नसरी असनाफ़ सुखन में इंशाइया की इम्तियाज़ी शान को इस तरह पेश किया है जिसमें इफ्तिख़ार भी हो और जिद्दत और जिद्दत भी कमाल का हो। हालांकि इंशाइया एक गैर रस्मी तरीक़ाकार है जिसमें शगुफ्ता मिजाजी, तंज़ निगारी और जिद्दत आराई मौजूद है। और सरसरी तौर पर हम देखते हैं कि इंशाइया से ताजुब और मुसर्रत मुसर्रत का इम्कान पैदा होता है। देखिए वज़ीर आगा इंशाइया के लिए किन बातों को ज़रूरी करार दिए हैं, ये मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी, वहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से समझाई हूँ। फिर भी अगर यहाँ पर आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है तो बता दे रही हूँ कि वज़ीर आगा जो है ना इंशाइया के लिए बहुत मतलब ढेर सारी बातों को ज़रूरी करार दिए हैं। इंशाइया में क्या होना चाहिए? इंशाइया में इख्तसार होना चाहिए, यानी कि लास्ट में जाकर इंशाइया ऐसे ख़त्म हो जाना चाहिए कि मतलब इंड उसका समझ में ना आए। इंशाइया ऐसे लिखा जाता है ना कि उसका इंड नहीं किया जाता है, लास्ट में अधूरा छोड़ दिया जाता है और एकदम शॉर्ट कट लिखा जाता है। इंशाइया ज़्यादा लंबा नहीं लिखा जाता है और इसमें तंज़ व मज़ाह होता है, यानी कि थोड़ी हंसी मजाक होती है, ठीक है। इसका इंशाइया लिखने का अलग ही तरीका है, तो वही यही सारा चीज़ लंबा चौड़ा यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप बिल्कुल इसी तरह लिखेंगे अगर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला सवाल, खाना बदोश के काफ़िले किस तरह सफ़र करते हैं? जवाब में है, खाना बदोशों के काफ़िले इस तरह सफ़र करते हैं कि आगे आगे बंजारों का सरदार होता है, लड़कियों, औरतों और लड़कों के पीछे बंजारों की सफ़ें होती हैं, हर एक के हाथ में कुछ न कुछ होता ही होता है। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिजरत इस्तेहकाम की अलामत है कैसे? तो देखिए, हिजरत यानी कि माइग्रेशन इस्तेहकाम की अलामत है ऐसे कि हिजरत फ़र्ज़ है जिसे अव्वल या आखिर सबको अदा करना है, जिसमें चूकने वाला भी इस आखिरी हिजरत से नहीं बच सकता। बेहतर हालात और अच्छे मुस्तकबिल की तामीर के लिए हिजरत करने वाले इसीलिए पहाड़ों की चट्टानों पर बसेरा करते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हिजरत जो है ना, यानी कि माइग्रेशन, वो सभी पर फ़र्ज़ है, हर इंसान को हिजरत करना ही करना है, अव्वल या आखिर। देखिए, हम सभी इंसान जो है ना पहला हिजरत कर चुके हैं, जो कि जन्नत से इस सरज़मीन तक का हिजरत है। हम लोग पहला हिजरत कर चुके हैं। अब हम अपनी ज़िंदगी में माइग्रेशन, हिजरत करें या फिर ना करें, एक जगह से दूसरी जगह जाए या फिर ना जाए, लेकिन आखिरी हिजरत से हम लोग नहीं बच सकते, और वो है मौत।
मौत हमारा क्या है, आखिरी हिजरत है। हमें इस सरज़मीन से अब फिर से जन्नत का, या फिर जहाँ हमें जन्नत मिले या फिर दोज़ख मिले, जो भी हो, लेकिन हमें लास्ट माइग्रेशन जो है ना, हिजरत, वो वो है मौत, तो उससे हम लोग नहीं बच सकते हैं। तो इंसान चाहे जितना भी हिजरत से बच सके, लेकिन लास्ट में वो अपनी आखिरी हिजरत यानी कि मौत से नहीं बच सकता है, जो कि सरज़मीन से जन्नत तक का है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि मुबारक शहज़ादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए क्या मशवरे देता है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मुबारक जो है शहज़ादे को उसके चचा से निजात दिलाने के यानी कि छुटकारा दिलाने के लिए क्या मशवरे देता है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि मुबारक शहज़ादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए यानी कि छुटकारा दिलाने के लिए यह मशवरा देता है कि तुम मेरे साथ जिन्नों के बादशाह मलिक सादिक के पास चलो, मैं तुम्हारे चचा के जुल्म को बयान करूँगा। मुमकिन है कि मलिक सादिक तुम्हारे वालिद की दोस्ती को याद करते करे और तुम्हारी मदद करे और वह जो चालीसवां बोझना बाकी है तुझे मिल जाए और उसकी वजह से तुम्हारा मुल्क तुम्हारे हाथ में आ जाए। बहुत ही सिंपल सा और हलवा क्वेश्चन है। मुबारक जो है शहज़ादे की किस तरह मदद करते हैं, तो मुबारक शहज़ादे से कहते हैं कि अगर तुम्हें अपने चचा से निजात पाना है, छुटकारा पाना है, तो तुम चलो जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास, वो तुम्हारे पिताजी के दोस्त थे, तो अगर मैं तुम पर किए हुए जुल्म को बयान करूँगा मलिक सादिक के पास, तो मलिक सादिक तुम्हारी मतलब तुम्हारे पिताजी की दोस्ती को याद करते हुए तुम्हारी मदद ज़रूर करेंगे और तुम्हें तुम्हारा मुल्क वापस मिल जाएगा, तुम्हारे हाथ में आ जाएगा। तो ये था आंसर। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सवाल कि पागलों की बाहमी तबादले के लिए कौन सा फार्मूला इस्तेमाल किया गया। तो पागलों के बाहमी, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हो चुका था तो दो तीन साल के बाद ये भी तय हुआ कि अब पागलों का भी बंटवारा कर दिया जाए, उनका भी तबादला कर दिया जाए। तो कौन सा फार्मूला इस्तेमाल किया गया वही बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि पागलों के बाहमी तबादले के लिए यह फार्मूला इस्तेमाल किया गया कि हिंदुस्तान के वह पागल जो लाहौर के पागल खाने में थे उन्हें हिंदुस्तान, और लाहौर के वह पागल जो हिंदुस्तान में हैं उन्हें लाहौर भेज दिया जाए। इसी तरह इसी का फार्मूला यूज़ किया गया और इस तरह पागलों का तबादला कर दिया गया। जो हिंदुस्तान के पागल थे जो लाहौर में बच रुक गए थे, छूट चुके थे, तो उनको वापस हिंदुस्तान भेज देना था, और जो लाहौर के पागल थे जो कि हिंदुस्तान में रुक गए थे, छूट गए थे आप बोल सकते हैं, तो उन्हें वापस लाहौर भेज देना था। तो इस तरह तबादला हुआ था पागलों का। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अम्मो के एक बेटे हमीद के बारे में बताएं। अम्मो का जो एक छोटा बेटा था हमीद, उसके बारे में बताना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा नालायक, पढ़ने में उसका मतलब आप बोल सकते हैं पढ़ने में उसका तो मन लगता ही नहीं था। पढ़ाई छोड़कर स्कूल जाता, स्कूल से आप बोल सकते हैं भाग कर निकल कर जाकर लंबी लंबी भाषणें दिया करता था। तो वही आप लोग को लंबा चौड़ा लिख देना है। देखिए यहाँ पर आंसर लिखा हुआ भी है कि हमीद अम्मू का, हमीद अम्मो का सबसे छोटा बेटा था और अम्मो की बाकी तीन बड़े बेटे डॉक्टर इंजीनियर बनकर अमेरिका चले गए थे। हमीद अम्मो का सबसे छोटा बेटा था और अम्मो के बाकी जो तीन बेटे थे वो डॉक्टर और इंजीनियर बनकर अमेरिका चले गए थे। हमीद जो सबसे छोटा था वह दिन रात घूमता फिरता था, उसकी तबीयत पढ़ाई लिखाई में नहीं लगती थी। देख रहे हैं लिखा हुआ है कि हमीद सबसे छोटा था और जानते हैं छोटे बेटे को सबसे ज़्यादा लाड़ प्यार दुलार वगैरह किया जाता है, इसीलिए छोटा बेटा बिगड़ जाता है। तो वही हमीद के साथ भी हुआ था। ये छोटा था और रात दिन घूमता ही रहता था, पढ़ाई में इसकी तो मन लगती ही नहीं थी। ज़्यादातर सियासी पार्टियों में शामिल होकर नारा लगाता था। ये पढ़ाई छोड़कर जाता था भाषण देने के लिए, सियासी पार्टी जो होता है उसमें शामिल होकर नारा वगैरह लगाता था। जब यहाँ पर क्या लिखा है, जब आ, अब्बा मियाँ मुताला के लिए कहते हैं, यानी कि जब आ, हामिद के पिताजी या फिर उनकी माँ मुताला यानी कि पढ़ाई करने के लिए कहते हैं तो इनके इम्तहान आने वाले हैं, मुताला कर लो, तो वह कहता था मुझे इलेक्शन के लिए काम करना है, इसलिए वह इम्तहान देने से कतराता था। इस तरह उसकी तालीम रुक गई और देखते ही देखते क्या हुआ, एक दिन वह मिनिस्टर बन गया। इस तरह वो जो है हमीद, उसके पिताजी उसके माताजी बोलती कि तुम मुताला कर लो, पढ़ाई कर लो, क्योंकि तुम्हारा इम्तहान आने वाला है, एग्ज़ाम आने वाला है। तो वो जो है हमीद वो कहता कि नहीं, मुझे इलेक्शन की तैयारी करनी है, काम करना है, इसलिए मैं इम्तहान नहीं दे सकता। और इम्तहान देने से वो कतराता था। और इस तरह वो देखते ही देखते क्या हुआ, मिनिस्टर बन गया और उसकी पढ़ाई मतलब आगे तक नहीं हो पाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन था? तो देखिए अब्दुल रब धोरन गांव के स्कूल का एक टीचर थे और अब्दुल्ला भैंसा धोरन गांव के सरपंच का लड़का था। इसी तरह आप लोग को आंसर लिखना है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, मस्ट भी वही है, सारा क्वेश्चन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन को आप लोग को याद करते चलना है, सारे क्वेश्चन को देख लेना है अच्छे से ध्यान से और आंसर भी। तो देखिए सवाल है कि मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तान की चाय को सयाल क्यों कहा है, बताना है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है हिंदुस्तान की चाय को सयाल हलवा बोले थे, तो क्यों बोले थे? तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तान के चाय को सयाल हलवा से ताबीर किया है। वह खुद चीनी चाय पीते थे, जो आतिश चीनी चाय यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ना चीनी चाय यानी कि चीन की चाय पीते थे, ठीक है। यहाँ पर चीनी का मतलब शुगर नहीं समझ लीजिएगा, चीनी चाय मतलब चीन की चाय जो आतिश सयाल की तरह है। लेकिन मौलाना साद, मौलाना साद, एक मिनट, शादी क्यों है यहाँ पर? मौलाना आज़ाद जो है ना वो सादा चाय पीते थे। हिंदुस्तान में जब अंग्रेज़ आए तो चाय का रिवाज अमल में आया। इस तरह चाय की असलियत ख़त्म हो गई और दूध और चीनी में चाय मिलाने का रिवाज अमल में आया। इसीलिए मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहा है। देखिए, आप अपने ज़ुबान से बता दे रही हूँ, मौलाना आज़ाद जो है ना हिंदुस्तान की चाय को सयाल हलवा इसलिए कहे हैं क्योंकि हिंदुस्तान की चाय में क्या होता है, चाय का मतलब क्या है, सिंपली उसमें पानी हो और चाय पत्ती हो और कुछ नहीं, चीनी भी नहीं डाला जाना चाहिए, उसी को कहते हैं चाय। लेकिन हिंदुस्तान की चाय में क्या होता है, पानी डाल, पानी नहीं दूध डाला जाता है, उसमें चाय पत्ती डाला जाता है, हो सकता है तो पानी भी डाल सकते हैं, फिर उसमें चीनी डाला जाता है, फिर अदरक डाला जाता है, क्या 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 डाल डाल कर उसको सयाल हलवा बना दिया जाता है। इसीलिए बोले हैं कि मौलाना आज़ाद क्या बोले हैं कि हिंदुस्तान की जो चाय है वो सयाल हलवा है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि हर्फ़ वफ़ा से आप क्या समझते हैं? तो जवाब में है कि हर्फ़ वफ़ा से मुराद इश्क व मोहब्बत है। हर्फ़ वफ़ा सुबह ढलने के बाद आएगा और यह उसी की रंगत होगी कि वह ऐश करता आएगा। जब आएगा तो उसकी निगाह झुकी होगी और दिल धड़कते होंगे और होंठ कांपते होंगे। ठीक है, ये हर्फ़ वफ़ा का मतलब क्या होता है? हर्फ़ वफ़ा से मुराद इश्क व मोहब्बत। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जो बातचीत चल रही है, ये बातचीत चलने के वजह से हर्फ़ वफ़ा आएगा, यानी कि हर्फ़ यानी कि इश्क व मोहब्बत आएगा। हर्फ़ वफ़ा जो है ना सुबह ढलने के बाद आएगा, यानी कि सुबह ढलने के बाद शाम को हर्फ़ वफ़ा यानी कि इश्क पाकिस्तान के लोगों में क्या होगा, हर्फ़ वफ़ा होगा, यानी कि इश्क व मोहब्बत होगी, सारा झगड़ा फसाद ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, और जब आएगा तो निगाहें झुकी होंगी, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग जो है ना उनकी निगाहें झुकी होंगी, दिल धड़कते होंगे और होंठ कांपते होंगे। इस तरह बोला जा रहा है चैप्टर में। आगे बढ़ते हैं। इश्क किस तरह आएगा, लग्ज़िश पा के मानी क्या है? इश्क किस तरह आएगा और लग्ज़िश पा का मानी बताना है। लग्ज़िश पा के मानी लड़खड़ाते हुए है, पैरों से चलना है, यानी कि लग्ज़िश पा का मानी क्या होता है, लड़खड़ाते हुए पैरों से चलना, यानी इश्क लड़खड़ाते हुए पैरों से आएगा, दिल धड़कते होंगे, होंठ कांपते होंगे, नज़रें झुकी होंगी, वक्त खामोशी और कैफियत सकूत की होगी, गुंचों भी बाग में चटकते होंगे, इसकी सदा साफ, एक मिनट, सुनी जा सकती है। हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा मिटा गया, साफ सुनी जा सकती है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि इश्क किस तरह आएगा और लग्ज़िश पा का मानी क्या है। तो लग्ज़िश पा का मतलब होता है लड़खड़ाते हुए पैरों से चलना। तो इश्क जो है ना लड़खड़ाते हुए पैर से चल कर आएगा, दिल धड़कते होंगे उस वक्त, होंठ कांपते होंगे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोगों के बीच, नज़रें झुकी होंगी और वक्त जो है ना वो खामोश और कैफियत सकूत होगी, गुंचों के चटकने की सदा आएगी, आवाज़ें आएंगी जो कि साफ साफ सुनी जा सकेगी। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा लिखा है, आगे बढ़ते हैं।
सवाल है कि अली सरदार जाफ़री के दो तनक़ीदी किताबों के नाम लिखिए। दो तनक़ीदी किताब का नाम आप लोग को लिख देना है। तो देखिए जवाब में पहला का नाम लिखा है इकबाल शनासी और दूसरा का नाम है पैगम्बरान सुखन। ये भी मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई थी, याद रखना है दो तनक़ीदी किताब का नाम। अगला सवाल है कि मौत की आमद से पहले जो मंज़र पेश किया गया है उसे अपने अल्फाज में बयान कीजिए। मौत आने से पहले जो आप लोग के बुक में मंज़र पेश किया गया है, जो दृश्य दिखाया गया है, उसे अपने अल्फाज में बयान करना है, बता देना है। जवाब में लिखा है कि मौत की आमद से पहले आंखों की रोशनी ख़त्म हो जाती है, हाथों की लकीर का निशान मिट जाता है और ज़ुबान से आवाज़ निकलना बंद हो जाता है। ये होता है मौत आने की, मौत आने से पहले का मंज़र, दृश्य। ठीक है। अगला सवाल है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर किस हकीकत की तरफ इशारा इशारा किए हैं, हाँ किया है। तो यहाँ पर सवाल पूछा जा रहा है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर जो है किस हकीकत की तरफ इशारा किए हैं। तो देखिए जवाब में लिखा है ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर मौत की हकीकत की तरफ इशारा किए हैं। जब मौत आती है तो ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाती है, यानी कि ज़ुबान से आवाज़ निकलना बंद हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, हम वक्त की खेती किस तरह है, नज़्म खेती के हवाले से जवाब दीजिए। हम लोग वक्त की खेती किस तरह है, जो कविता है खेती नाम का, उसके हवाले से आप लोगों को आंसर करना है। तो आंसर लिखा हुआ है कि हम वक्त की खेती इस तरह है कि वक्त हमें बोता है, उगाता है, पालता है और बढ़ने के मौक़े भी देता है और सूरज की रोशनी में दोस्ती की तरह झूमने भी देता है, पर हमें अपना लुकमा बना लेता है। जिस तरह एक किसान अपने खेत में फसल को बोता है, उसको अच्छे तरीके से देखभाल करता है, पालता है, पोसता है, बड़ा करता है और फिर लास्ट में काट लेता है उस फसल को, बिल्कुल उसी तरह वक्त जो है हम लोगों की खेती करता है, हम इंसान की खेती करता है। वक्त भी हम लोगों को बोता है, हम लोग भी धीरे धीरे उगते हैं यानी कि बड़े होते हैं, फिर पालता है। हम अपने लाइफ में ढेर सारी मतलब दृश्य को देखते हैं, घूमने जाते हैं, ढेर सारे मतलब हम लोग अपनी ज़िंदगी को खुलकर जीते हैं, बढ़ने के मौका भी देता है वक्त और सूरज की रोशनी में दोस्ती की तरह झूमने भी देता है। हम जो चाहे अपने लाइफ में कर सकते हैं, लेकिन आखिर में वक्त जो है ना हमें अपना लुकमा बना ही लेता है। एक ना एक दिन हम लोग मर ही जाते हैं, हम लोग का इंतकाल हो ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वक्त इंसान को क्या मवाक़ी देता है, इस नज़्म की रोशनी में वाज़ा कीजिए। ये तो मैं आप लोगों को भी बता दी, वक्त इंसान को सब्ज़ को ज़र्रे बनाने की इजाज़त देता है और बाद रूह के मौज़ों के साथ झूमने देता है। मतलब वक्त हम लोग को मतलब खुली छूट देता है कि अपनी ज़िंदगी में जो चाहे कर लो, फिर लास्ट में तुमको तो लुकमा बनना ही है, यानी कि मरना है तो मरना है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल है कि अकबर इलाहाबादी ने इस नज़्म का उन्वान बरक़ कलीसा क्यों रखा है? तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि अकबर इलाहाबादी ने इस नज़्म का उन्वान यानी कि इस कविता का टाइटल बरक़ कलीसा इसलिए रखे हैं कि इस नज़्म के ज़रिए से वह मुसलमानों के दिलों में एक नई रोशनी भरने की कोशिश करते हैं। ये जो कविता है बरक़ कलीसा, इस कविता के ज़रिए से अकबर इलाहाबादी जो है ना वो मुसलमानों के दिलों में एक नई रोशनी भरने की कोशिश करते हैं और वो बता रहे हैं कि पहले के मुसलमान की बात ही कुछ और थी, पहले के मुसलमानों में और अभी के मुसलमानों में बहुत बड़ा अंतर है, ठीक है, बहुत बदल चुके हैं अभी के मुसलमान। तो ये ढेर सारा बात जो है ना डिस्कस किए हैं, तो ये हो गया इसका आंसर, आप लोग लिख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह। आगे बढ़ते हैं। मिस ने मुसलमानों के बारे में इस नज़्म में किन ख़यालात का इजहार किया है? तो मिस ने मुसलमानों के बारे में इस नज़्म में इन ख़यालात का इजहार किया है कि मुसलमान सरहद पर गाज़ी बनकर हमला करते हैं, उनके दिलों में जिहाद के हुक्म का असर बाकी है। ये जो है ना मिस का ख़यालात बताया गया है उस नज़्म यानी कि कविता में। आगे बढ़ते हैं, जबकि रियल में अभी के मुसलमान ऐसे बिल्कुल भी नहीं हैं। आगे बढ़ते हैं। इस नज़्म में शायर ने मिस के रूबरू मुसलमानों के बारे में क्या कहा है? अब इस नज़्म में, इस कविता में शायर मिस के रूबरू यानी कि मिस के सामने मुसलमानों के बारे में अब क्या कहा, ये आपको बताना है। तो देखिए लिखा हुआ है कि इस नज़्म में शायर ने मिस के रूबरू मुसलमानों के बारे में यह कहा है कि अब मुसलमानों के अंदर खालिद जैसी जाबाजी बाकी नहीं है, सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, हकीकत में मुसलमान ही नहीं। अभी के जो मुसलमान हैं ना वो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, हकीकत के मुसलमान नहीं। पहले के मुसलमान जो है ना वो रियल वाले मुसलमान थे, अभी मुसलमान बहुत ज़्यादा बदल चुके हैं। तो ये ढेर सारी बातें किए हैं। आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए। क्वेश्चन है कि शायर की किस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है, इस मौके पर वह शायर से क्या कहती है? तो जवाब में लिखा हुआ है कि शायर की इस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है कि वह दौलत व इज़्ज़त तेरे कदमों पर निसार, अगर तू मेरी हो जाए तो सारी दुनिया से मेरा दिल आसूदा हो जाए। इस मौके पर वह हंस कर नहीं बोलती है और शायर से कहती है कि मुसलमानों से मोहब्बत गैर मुमकिन है, इसलिए कि इस कौम के लोगों से इंसान की खूह की बू आती है, इंसान के खूह की बू आती है। बोलती है मिस, जब शायर कहते हैं ना कि तेरे लिए दौलत व इज़्ज़त तेरे कदमों पर निसार, अगर तू मेरी हो जाए तो सारी दुनिया से मेरा दिल आसूदा हो जाए, मतलब कुछ भी नहीं चाहिए, अगर तू मेरी हो जाए तो मुझे इस ज़िंदगी में और कुछ नहीं चाहिए, जाकर बोलते हैं शायर मिस से। तो उस वक्त मिस जो है ना हंस कर नहीं बोलती है और उस वक्त कहती है कि मुसलमानों से मोहब्बत गैर मुमकिन है, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि इस कौम के लोगों से हमें इंसान के खूह की बू आती है। ठीक है, तो ये बात कहती है मिस। इस तरह आप लोगों को लिख देना है। आगे बढ़ते हैं।
नज़्म बर्क़ कलीसा के ज़रिए शायर हमें क्या बताना चाहता है? तो नज़्म बर्क़ कलीसा के ज़रिए शायर हमें यह बताना चाहते हैं कि हमें अंग्रेज़ी तहज़ीब व तमद्दुन को नहीं अपनाना चाहिए और आर्जी मोहब्बत और महबूब के लिए अपने दीन व मज़हब भी नहीं छोड़ना चाहिए। हाँ, नहीं छोड़ना चाहिए। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुतशायर उर्दू का जनाजा किस तरह निकालेगा। मुतशायर खुद शायर नहीं है, दूसरों का कलाम पढ़कर अपने आप को शायर कहता है और अपनी जहालत से नाम व नमूद पैदा करना चाहता है। इस तरह वह दूसरों के कलाम को लेकर गिरगिट की तरह रंग बदलता है और उर्दू का जनाजा निकाल रहा है। तो इस तरह आप लोग आंसर लिख दें। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। ममूले ने शाही का चोला बदल लिया, इससे शायर क्या कहना चाहता है? ममूले से मुराद मुतशायर है और शाही से मुराद असली शायर है, मगर ममूले ने शाही का चोला बदल लिया और अदबी महफिल में मुतशायर ने गलतफहमियाँ पैदा करके अपना नाम लिया और अरबाब ज़ौक़ अरबाब ज़ौक़ अदब से हौसला ले लिया तो वह असल शायर बन गया। यहाँ पर बोला जा रहा है, अब मैं अपनी ज़ुबान से समझा दे रही हूँ। ममूले ने शाही का चोला बदल लिया, इसका इससे शायर यही कहना चाहते हैं कि ममूले का मतलब मुतशायर यानी कि नकली शायर और शाही का मतलब असली शायर। तो ममूले ने शाही का चोला बदल लिया यानी कि ममूला ये जो मुतशायर है वो असली शायर नहीं है, लेकिन असली शायर के कलाम को, शायरी को, गज़ल को चुरा कर और महफिल में जाकर पढ़ देता है और गलतफहमियों का रंग घोल देता है सभी के दिलों में और ऐसा अपने आप को दिखाता है जैसे कि वही शाहीन है, मतलब वही असली शायर है, और इस तरह खूब नाम कमाता है, खूब पैसे कमाता है। तो वही बोला गया है ममू, ममूले ने शाही का चोला बदल लिया है, यानी कि जो नकली शायर है मुतशायर, वो असली शायर का चोला पहन लिया है या फिर बदल लिया है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि मुतशायर ने खुद को खोटा सिक्का क्यों कहा है? मुतशायर नाम का ये जो नज़्म है, कविता है, इसमें खुद मुतशायर जो है यानी कि नकली शायर, वो खोटा सिक्का कहा है खुद को ही, तो ऐसा क्यों कहा है? तो देखिए जवाब में लिखा है कि मुतशायर ने खुद को खोटा सिक्का ला इल्मी और जहालत की वजह से कहा है, क्योंकि उसमें तो इल्म तो है नहीं, तो ला इल्मी और जहालत की वजह से वो अपने आप को खोटा सिक्का कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेर नहीं कहने के बावजूद किन बातों के सबब मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हुई? तो देखिए शेर नहीं कहने के बावजूद लोगों को मक्खन लगाने, जी हजूरी और चापलूसी की वजह से मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हुई। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हकायत क्यों कहा है? तो नज़्म हम नहीं जानते हैं में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हिकायत इसलिए कहा है कि शायर मुस्तकबिल से मायूस होकर यानी कि फ्यूचर भविष्य से मायूस होकर फ़िक्र के दरिया में डूब कर सोचता है और कहता है कि न जाने न जाने मेरा मेरा मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर भविष्य कैसा होगा, गम से भरा होगा या खुशी से भरा होगा। यही बोल रहे हैं शायर। आगे बढ़ते हैं।
शायर ने बताया कि वह पत्थर नहीं है, इसने उसने यह बात क्यों कही? शायर खुद बताते हैं कि वह पत्थर नहीं है, तो ये क्यों बोलते हैं, ये बात क्यों बोलते हैं? तो देखिए, मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां ग़ालिब अपने दौर के अच्छे शायर हैं। उन्होंने इसलिए कहा है कि मैं पत्थर नहीं हूँ। वह अपने अंदर एहसास रखते हैं। पत्थर की फितरत है कि वह गैर ज़ी गैर ज़ीर रूह है और उसके अंदर जान नहीं है। इसीलिए शायर जो है ना मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां ग़ालिब, वो कह रहे हैं कि मैं पत्थर नहीं हूँ, मैं एक इंसान हूँ। पत्थर के अंदर तो रूह भी नहीं होता है, उसके अंदर एहसास भी नहीं होता है, उसके अंदर फितरत, जान वगैरह कुछ भी नहीं होता है। मेरे अंदर तो रूह है, मेरे अंदर एहसास है, ठीक है, मेरे अंदर जान है और मैं कोई पत्थर नहीं हूँ कि तुम्हारे दर पर हमेशा इसी तरह पड़ा रहूँगा। तो यही बात है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तामिया किसे कहते हैं? ये देखिए दो और तीन नंबर में पूछ सकता है, लेकिन इसको भी मैं उठा ली हूँ। एदाद के इजाफा करने को तामिया कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। मरसिया की तारीफ़ कीजिए। मरसिया लफ्ज़ रिसा से बना है जिसके मानी रोने धोने और मातम करने के हैं। हज़रत इमाम हुसैन और दीगर शुहदाए करबला के मौत पर रंज व गम का इजहार के लिए जो नज़्म लिखी गई उसे मरसिया कहते हैं। बाकी लोगों की मौत पर कही जाने वाली नज़्म को शख्सी मरसिया कहते हैं। आप लोगों को पता होगा, मैं मरसिया पढ़ा भी चुकी हूँ। मरसिया किसे कहते हैं? मरसिया जो लफ्ज़ है ये रेसा से बना है। रेसा का मतलब होता है रोने धोने और मातम करने का, ठीक है। रेसा का मतलब क्या होता है? रोना धोना या फिर मातम करना, यानी कि हज़रत इमाम हुसैन और दीगर शुहदाए करबला, यानी कि जितने भी करबला में शहीद होने वाले हैं उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए जो नज़्म यानी कि कविता लिखी गई उसे कहते हैं हम लोग मरसिया। और बाकी लोगों की जो नॉर्मल इंसान है उनकी मौत पर अगर लिखी गई कविता है तो उसको बोलेंगे शख्सी मरसिया। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेहट के पानी से कौन कौन से काम लिए जाते हैं? जवाब में है कि रेहट के पानी से ईंट धोया जाता है और गारा बनाया जाता है। हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, रत्ता की मौत कैसे हुई? तो रत्ता की मौत खूनी दस्त और उल्टी होने की वजह से हुई। अगला सवाल है कि एहसान दानिश अपनी यादगार के बतौर क्या छोड़ना चाहते हैं, चाहते थे? तो एहसान दानिश अपनी यादगार के बतौर एक मजदूर यूनिवर्सिटी और आला किस्म की लाइब्रेरी छोड़ना चाहते थे। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बादशाह किस मिजाज का आदमी था? बादशाह नहायत शरीफ और नेक सीरत इंसान था और नेक दिल मिजाज था। बादशाह की नेक मिजाजी और फ़कीराना रोश बेमिसाल थी और ज़्यादा नेक होने की वजह से ही बादशाह के साथ बहुत ज़्यादा घटना हुआ, मतलब बहुत सारे हादसे हुए इनके साथ। आगे बढ़ते हैं। सौदागर ने बादशाह से क्या कहा? सौदागर ने जब बादशाह की बीवी को देखा जो नहायत हसीन व जमील थी, अचानक फरीफ्ता हो गया और बादशाह के करीब बा अदब सलाम अर्ज़ किया और एक हुसैन एक हसीन मुगालता दिया कि मेरी औरत को दर्द ज़र्रा है, मुझे एक दाया की ज़रूरत है, अगर आप मुझ पर करम फरमाएँ और उसकी उस नेक बख्त को मेरे साथ जाने की इजाज़त मरहमत फरमाएँ तो बड़ी मेहरबानी होगी और एक जान को रंज से एक जान को रंज से निजात मिल जाए। बादशाह इस बात में आकर अपनी बीवी को सौदागर के साथ कर दिया। देखिए, जब सौदागर बादशाह के पास जाता है, देखता है कि उसकी बहुत, उसकी बीवी जो है ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, हसीन व जमील है, तो जाकर बोलता है उस बादशाह से कि देखिए मेरी बीवी का, आ, मेरी बीवी को दर्द ज़र्रा हो रहा है, यानी कि डिलीवरी का दर्द हो रहा है, तो कोई दाई नहीं मिल रही है, तो आप क्या करें, अपनी बीवी को हमारे साथ भेज दे, बहुत ज़्यादा मेहरबानी होगी। और इसी मतलब इसी को देखते हुए, बात को सुनते हुए बादशाह बेचारा तरस खाकर अपनी बीवी को सौदागर के साथ भेज देता है और सौदागर बादशाह की बीवी को लेकर भाग जाता है, वापस लाता ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं। बादशाह के बच्चे कहाँ गए? बादशाह जब इंतज़ार करते करते थक गया तो बीवी की तलाश में निकला। कुछ दूर जाकर रास्ता भूल गया। चलते चलते रास्ते में एक नदी आई। नदी को पार करने के लिए एक लड़के को नदी की, की नदी के किनारे पर बैठा दिया और दूसरे लड़के को नदी पार करने लगा। मतलब दूसरे लड़के को जो कि छोटा लड़का था उसको कंधे पर रखकर और नदी पार करने लगा। एक बच्चा को भेड़िया उठाकर लेकर चला गया जो कि नदी के किनारे बैठा हुआ था, और दूसरा नदी में डूब गया। जैसे ही मतलब किनारे पर वो जो बड़ा उसका बेटा बैठा हुआ था उसको भेड़िया लेकर जा रहा था, तो वो चिल्लाया ना, तो बादशाह घूम कर ऐसे देखा अपने बड़े बेटे को, तब तक वो कंधे पर दूसरे छोटे बेटे को रखा था, वो नदी में गिर गया और नदी जो है ना उसको बहा कर लेकर चला गया। तो ये थी बात। आगे बढ़ते हैं। जयप्रकाश नारायण ने बला जहेज़ शादी करने के लिए क्या दलीलें दी हैं? जवाब में है, जयप्रकाश नारायण ने कहा है कि आपके लड़के और लड़कियां जानवर नहीं हैं, घोड़े बैल नहीं हैं कि उसको चंद रुपए में खरीद लिया जाए और बेचा जाए। यह नहायत शर्म की बात है कि मुल्क में राइज तल्ख जहेज़ के लानत है। यह काम इनकलाब का नज़रिया और मकसद है। यहाँ पर बोल रहे हैं जयप्रकाश नारायण जहेज़ के बारे में कि आपका लड़का या फिर आपकी लड़की कोई जानवर नहीं है, कोई घोड़े बैल नहीं है कि उसके चंद रुपए में बेच दिया जाए या फिर खरीद लिया जाए। ये नहायत शर्म की बात है कि अभी भी समाज में जहेज़ की रिवायत चली ही आ रही है। ये जो है ना इनकलाब का एक और नज़रिया है, एक, एक मकसद बन चुका है। इसीलिए जो जयप्रकाश नारायण थे ना, वो जहेज़ को लेकर भी आंदोलन किए थे, इनकलाब किए थे। आगे बढ़ते हैं। इनकलाबी रहनुमाइयों की क्या खसूसियत है? विशेषता बताना है। जो इनकलाब करता है उस इनकलाबी रहनुमा में क्या विशेषताएं होनी चाहिए। तो देखिए, इनकलाब तो समाज समाजी निज़ाम की कोख से जन्म लेती है और इनकलाबी रहनुमा वक्त और हालात से वाकिफ़ होते हैं। गोया इनकलाबी रहनुमा की खसूसियत यह होती है कि मौका और महल के एतबार से वक्त के धार को जान लेता है। इनकलाबी रहनुमा का सबसे बड़ा खसूसियत, सबसे बड़ा विशेषता यही होता है कि मौका और महल के एतबार से वक्त की धार को वो जान लेता है, पहचान लेता है। अगला सवाल देखते हैं फटाफट। रात हंस हंस कर शायर से क्या कहती है? रात हंस हंस कर शायर से यह कहती है कि किसी महबूब के काशाने में चल या किसी मैखाने में चल, और यह भी मुमकिन नहीं है तो ऐ मेरे दोस्त चल किसी वीराने में चलते हैं। तो ये आंसर लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं।
कसीदे के अज्ज़ाए तरकीबी बताना है, कसीदे में क्या ज़रूरी होता है वो। तो कसीदे के अज्ज़ाए तरकीबी है तशबीब, गरेज़, मदह, दुआया, हसन, तलब वगैरह, तो ये आप लोग लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तज़हीक रोज़गार में क्या कहने की कोशिश की है। तज़हीक रोज़गार में तंज़ व हज्व के ज़रिए सौदा ने इस्लाह मुआशरत की कोशिश की है। सल्तनत मुगलिया कमज़ोर हो चुकी थी, हर तरफ बेबसी व बेकसी की कैफियत थी, तो सौदा ने तज़हीक रोज़गार के ज़रिए दहलवी तहज़ीब व सकाफ़त को पूरे तौर पर नुमाया किया है। जब सल्तनत मुगलिया सल्तनत जो था, मुग़ल शासन, वो कमज़ोर हो चुका था, हर तरफ बेबसी और बेकसी कैफियत फैली हुई थी ना, तो उस वक्त के मोमेंट को जो है ना सौदा, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा तज़हीक रोज़गार नाम के इस चैप्टर में दिखाए हैं, बताए हैं, मंज़र को दिखाए हैं।
तो ये था दो और तीन नंबर वाला ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का most important subjective question. I think जितना भी क्वेश्चन कराई ना, इन सभी क्वेश्चन में से लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन चैप्टर से ही उठाए गए हैं और मैं आप लोग को ऑलरेडी सारा चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, तो लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होगा। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, सारे क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से पढ़कर उसका आंसर, सही आंसर याद करते चलना है और सारे क्वेश्चन पर कमांड कर लेना है। अभी तक कमांड नहीं हुआ है तो हर एक क्वेश्चन को माइंड में फिट कर लेना है, क्योंकि और कहीं से नहीं, इसी में से आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच नंबर वाला भी करा दूंगी, थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिए। तो चलिए, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को चारों तरफ शेयर कर देना है। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।